हम हमेशा जवान बने रह सकते हैं? मतलब क्या हम बुढ़ापे को टाल सकते हैं? ऐसा ही एक्सपेरिमेंट किया गया। रिसर्चर्स ने दावा किया पहले कि हम ऐसा करने में कामयाब हो सकते हैं, तो उन्होंने इस एम के साथ एक्सपेरिमेंट कैरी आउट किया गया। उन्होंने पाया, उन्होंने सबसे पहले जो एक्सपेरिमेंट किया वो चूहों पर किया। चूहों को देखा गया कि चूहे कैसे बिहेव करते हैं। जवान चूहे और बूढ़े चूहे, उनके बिहेवियर में बहुत फ़र्क पाया गया। यानी कि उन दोनों चूहों को एक जवान लिया गया और एक बूढ़ा, उनको ऐसी जगह पर डाल दिया गया जहां पर उन्हें बिल में से होकर के अलग जगह पर जाना पड़ता था। लेकिन उन्हें पाया कि जो जवान चूहा है वो चार गुना कम टाइम लिए, यानी कि वो पाँच सेकंड में बाहर चला गया और बूढ़े चूहे को कम से कम बीस सेकंड का टाइम लगा। तो इससे उन्हें पता लगा कि वो एक्टिव ज़्यादा हैं और कुछ एक्सपेरिमेंट में उन्हें पता लगा कि उनकी जो ब्रेन पावर है, दिमाग की शक्ति है, वो कमज़ोर हो जाती है जैसे जैसे उनकी एज चली जाती है। तो उन चूहों को उन्हें ब्लड प्लाज्मा प्रोटीन ट्रांसफ़र किया गया जो जवान चूहों से लिया गया था। यानी कि बूढ़े चूहे में जवान चूहों वाला ब्लड प्लाज्मा प्रोटीन डाला गया। उसके बाद पाया गया कि जो जितना काम जवान चूहे कर रहे हैं, जितनी शक्ति उनकी है सोचने की, उतनी ही उनकी हो गई थी। इसके बाद यही एक्सपेरिमेंट आदमियों पर किया जाने लगा। उसके बाद उन्हें पाया कि सबसे पहले अल्जाइमर नाम की बीमारी, उन पे एक्सपेरिमेंट किया गया, ब्लड प्लाज्मा प्रोटीन जवानों का डाला गया और उनमें खासी अच्छी न्यूज़ मिली। यानी कि उनका दावा जो था वो इस तरह से इस एक्सपेरिमेंट में सत्य साबित होता हुआ दिखा। अब अन्य बीमारियों पर रिसर्चर अभी काम कर रहे हैं, हो सकता है कि वो कामयाब हो जाएं, लेकिन ये बात सत्य है कि हम हमेशा के लिए बुढ़ापे को टाल तो नहीं पाएंगे, लेकिन हाँ, कुछ समय के लिए हम इस पर काबू ज़रूर पा सकेंगे। आज के लिए इतना ही, देखने के लिए धन्यवाद।